बॉलिवुड में हर आक्टर और आक्ट्रिस की चाहत होती है कि वो सल्मान खान के साथ काम करें सल्मान ने खुद भी कई लोगों को चांस दे कर उनका करियर बनाया है इसलिए भाईजान इंडस्री के सबसे बड़े दिलदार कहे जाते हैं उनके स्टार्डम के आगे आज हर कोई नत्मस तक है आज हम आपको ऐसी ही आक्ट्रिस के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने सल्मान के साथ बीते 20 सालों से काम नहीं किया सल्मान खान और रवीना टंडन ने आज तक सिर्फ दो ही फिल्मों में साथ काम किया है पहली बार दोनों की जोड़ी 1991 में रिलीज हुई पत्थर के फूल में नजर आई थी जबकि दूसरी बार दोनों अंदाज अपना-पना में दिखाई दिये थे अब इस फिल्म को रिलीज हुए 25 साल बीत गए हैं लेकिन ये जोड़ी फिर कभी साथ नजर नहीं आई देखने को मिली थी इसके बाद ट्विंकल एक छोटे से रोल में चल मेरे भाई में नजर आई थी इस फिल्म को रिलीज हुए भी 20 साल बीत गए हैं लेकिन दोबारा ये जोड़ी दर्शकों को देखने को नहीं मिली जुही चावला ने सलमान खान के ओपोजिट कोई फिल्म नहीं की गेस्ट के तौर पर भी दोनों एक साथ जीरो, दीवाना मस्ताना, अंदाज अपना अपना, सलाम ए इश्ग और सनफ सरदार में नजर आ चुके हैं फिल्म हम साथ साथ है में सलमान खान और सोनाली बेंद्रे की जोड़ी को लोगों ने बहुत पसंद किया था लेकिन इसी फिल्म की शूटिंग के दौरान सलमान खान हिरन के शिकार के मामले में फस गए कुछ लोगों का मानना है कि इसी बात की वज़ा से दोनों के बीच जगड़ा हो गया था और 20 साल से दोनों ने साथ में काम नहीं किया है अभी वीडियो को लाइक करें, शेर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ, बाई बाई